हेलो वंडरफुल लर्नर्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे से होंगे और आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल अच्छे से हूँ। So first video I hope आप सभी ने देख लिया होगा और आपका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था उस पर। बहुत सारे लर्नर ने अपना स्कोर लिखा था कमेंट सेक्शन में, मैंने सबके कमेंट्स पढ़े हैं। सो चलिए आज की वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन के साथ। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पे है। What does the Article 6 of the Universal Declaration of the Human Rights deal with? ठीक है, Article 6 of the Universal Declaration of Human Rights के बारे में आपको बताना है, ये किसके साथ डील करता है। देखो ये एक, एक बहुत डीप में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, तो इतना चिंता लेने की इसमें कोई भी बात नहीं है, आपने सिर्फ इसका आंसर रट लेना है, ठीक है, ज़्यादा इसमें घुसने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा right to recognition as a person before law, ठीक है। तो ये आर्टिकल सिक्स जो है universal declaration of human right, तो ठीक है, आर्टिकल सिक्स किसके साथ डील करता है? Right to recognition as a person before law, ठीक है। तो यू डी एच आर की बात कर लेते हैं, universal declaration of human rights की बात कर लेते हैं। इसको यूएन जनरल असेंबली, ठीक है, यूएन जनरल असेंबली ने अडॉप्ट किया था ऑन टेंथ ऑफ दिसंबर 1948 को, ठीक है, टेंथ ऑफ दिसंबर 1948 को। क्यों किया था, क्यों किया था बताएंगे ज़रा आप मुझे, ठीक है, for the right and freedom of the human rights, ठीक है। तो ह्यूमंस की राइट्स के लिए ये बेसिकली यूएन जनरल असेंबली ने इसको अडॉप्ट किया था, ठीक है। तो चलिए इतनी सी इन्फॉर्मेशन इसके लिए काफ़ी है। क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं और क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पे है, ये जिसको याद होगा वो ही कर पाएगा इसको, ठीक है। तो मैंने कुछ पुराने क्वेश्चन पेपर्स के भी क्वेश्चन डाले हुए हैं यहाँ पे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू का आंसर देंगे सभी लोग। What was the period of the first phase of national lockdown was declared by the government of India in 2020, ठीक है। सभी को पता है कि जो पहला लॉकडाउन लगा था, ठीक है, तो उसका पीरियड क्या था, कब से कब तक था, ठीक है। तो I think, ठीक है, 25 मार्च, ठीक है, इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो बी है, 25 मार्च टू 14 अप्रैल 2020, ठीक है। जो फर्स्ट लॉकडाउन का जो पीरियड था वो था 25 मार्च से 14 अप्रैल तक, ठीक है। किस तरह से आप इसको याद रखोगे, देखो मार्च का महीना था, ये तो मैक्सिमम लोगों को याद ही होगा, ठीक है। तो देखो 25 अगर हम इसमें से वन माइनस कर लेंगे तो वन आ जाएगा, और इसमें से अगर हम फाइव में से वन माइनस कर लेंगे तो क्या आएगा, फोर आएगा, तो फोर्टीन आ जाएगा, ठीक है। फोर्टीन अप्रैल, मार्च के बाद कौन सा महीना आता है, ठीक है, अप्रैल आता है, तो पच्चीस मार्च से चौदह अप्रैल तक पहला ये लॉकडाउन का जो पीरियड था वो डिक्लेयर किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। शाबाश लगाएंगे सभी लोग आंसर मेरे बोलने से पहले ही। Who was the first Indian women president of the United Nation General Assembly, ठीक है, तो इसको ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, Vijay Lakshmi Pandit is the correct answer, ठीक है। चलिए, who among the following was the first female actor to एक second, to receive the Padma Shri award given by the government of India, ठीक है। तो पहली फीमेल एक्टर जिसको पद्मश्री अवार्ड मिला था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा वो कौन सी थी? सो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है, शाबाश, क्या था? नरगिस दत्त, ठीक है। नरगिस दत्त जो पहली फीमेल एक्टर थी जिनको पद्मश्री मिला था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पे है। Who among the following invented the Bakelite, the first fully synthetic plastic, ठीक है। तो बेकलाइट को किसने इन्वेंट किया था? शाबाश, देखो ऑप्शन से आप थोड़ा रिलेट कर पाओगे। देखो बेकलाइट से बेकेलैंड, ठीक है, Leo H Baekeland is the correct answer, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पे है, किसके बारे में पूछा गया है? National hydro electric power corporation के द्वारा, ठीक है। National hydro electric power corporation was established, ठीक है। तो कौन से ईयर में नेशनल हाइड्रो पावर कॉर्पोरेशन, ठीक है, एन एच पी सी कब इस्टेब्लिश हुई थी, बताएंगे जरा लोग। सो, क्या रहेगा इसका करेक्ट ऑप्शन, मार्क कीजिए ज़रा, ठीक है। इसका करेक्ट ऑप्शन जो रहेगा ऑप्शन डी रहेगा, 1975 में एन एच पी सी, ठीक है, national hydro electric power corporation establish हुआ था। अच्छा आप मुझे बताओ कि, अ, Indian forest, uh, wild life protection act, ठीक है, तो Indian wild life protection act ये कब आया था, ठीक है, क्या ये 1972 में आया था, ठीक है, ये आप मुझे मुझे बताना है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पे है। In which year the national commission on farmers constituted, ठीक है, नेशनल कमीशन ऑन फार्मर्स कब बना था, ठीक है, क्या 1996 में बना था, 2000 में बना था, 2004 में बना था या 1998 में बना था? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा, शाबाश, क्या रहेगा इसका करेक्ट ऑप्शन, शाबाश, ठीक है, एफ से फार्मर्स और एफ से फोर, एफ से फार्मर्स और एफ से फोर 2004 इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, 2004, ठीक है। सो नेशनल कमीशन की बात आ रही है तो नेशनल कमीशन ऑन वुमेन, ठीक है, नेशनल कमीशन ऑन वुमेन अभी ये न्यूज़ में था। So national commission on women ये कब आया था, ठीक है, ये कब कंस्टिट्यूट हुआ था, कब फॉर्म हुआ था, 1992 में, ठीक है, 1992 में जब नरसिम्हा राव जी की गवर्नमेंट थी तो नेशनल कमीशन ऑन वुमेन्स, ठीक है, ये बना था, ठीक है, फॉर वीमेन एम्पावरमेंट के लिए, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट आपका आ जाता है लेक्स के ऊपर। Which among the following lakes is situated in the Indian state of Madhya Pradesh में, ठीक है, तो इन दिए गए ऑप्शन में से कौन सी जो लेक है वो मध्य प्रदेश में लोकेटेड है, ठीक है। सो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा, ठीक है, मैं सीधे से आपको करेक्ट ऑप्शन बताऊंगी, आप फटाफट से वीडियो पॉज करके अपना आंसर लगा दीजिए, लगा दीजिए, ठीक है। तो अपर लेक इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा, ये मध्य प्रदेश में है। फटाफट से इसको भी देख लेंगे। संतरागाछी लेक कहाँ पे है, वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। रामगढ़ लेक कहाँ पे है, शाबाश, ये राजस्थान में है, ठीक है। रामगढ़ लेक कहाँ पे है, राजस्थान में। देखो राम कौन थे, ठीक है, भगवान राम राजा थे, ठीक है, भगवान राम राजा थे, तो रामगढ़ लेक राजस्थान में है। और चंद्रतल लेक, देखो चंद्रतल लेक आपको मैं कैसे याद कराऊंगी ये देखना।
एक सेकेंड, चंद्रतल लेक, देखो चांद जो होता है, ठीक है, चांद मतलब मून, ठीक है, जो चांद होता है वो वाइट कलर का होता है, होता है ना, तो ये है हिमाचल प्रदेश में। अब आप बोलोगे मैम ये कौन सी ट्रिक हुई, देखो हिमाचल से हिम निकलता है, ठीक है, हिमाचल मतलब हिम, आप ऐसे रिलेट करो कि हिमाचल और एच से हिमाचल, एच से हिम, ठीक है, हिम मतलब स्नो को बोलते हैं हिंदी में हिम, ठीक है, हिम बोलते हैं उसको, है ना, बर्फ को, स्नो को, ठीक है। तो स्नो कैसी होती है, वाइट कलर की होती है, ठीक है। तो चांद भी कौन से कलर का होता है, वाइट कलर का होता है। I hope आपको ये थोड़ा रिलेट कर पाओ, तो इसलिए चंद्रतल लेक जो है वो हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। हिम से हिमाचल, अ, मतलब हिमाचल और हिम, ठीक है, थोड़ा कोरिलेट कर लेना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। Who among the following was associated with the Gudem Rampa rebellion, ठीक है, तो कौन इन इनमें से जो गुदम रामपा रेबिलियन के साथ एसोसिएटेड थे, ठीक है, तो क्या रहेगा इसका सही ऑप्शन? इसका सही ऑप्शन रहेगा Alluri Sitaram Raju. Alluri Sitaram Raju is the correct answer. चलिए, who among the following was the first director general of the World Health Organization, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का पहला डायरेक्टर जनरल कौन था, ठीक है, तो अभी कौन है ये बताइए मुझे, ठीक है, प्रेजेंट में कौन है, टेड्रोस एडहानोम, ठीक है, ये प्रेजेंट में है, मगर इन्होंने फर्स्ट पूछा है, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो क्या रहेगा, इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा ऑप्शन बी ब्रॉक चिसहोल्म, ठीक है, चिसहोल्म, ठीक है, किस तरह से आप प्रोनाउंस कर लीजिएगा, Brock Chisholm is the correct answer, ठीक है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन बना कब था, शाबाश, फटाफट से इसको हम देख लेंगे, सात अप्रैल, ठीक है, सेवन अप्रैल 1948 को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इस्टेब्लिश हुआ था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, सेवन अप्रैल को हम क्या मनाते हैं, ठीक है, कौन सा डे बनाते हैं ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताइएगा। और अभी रिसेंट में न्यूज़ अभी आई है तो वर्ल्ड बैंक के जो नए प्रेसिडेंट है उनको मतलब नॉमिनेट किया गया है, ठीक है, वर्ल्ड बैंक के न्यू प्रेसिडेंट को नॉमिनेट किया गया है, उनका नाम क्या है कोई बता सकता है मुझे, ठीक है, वर्ल्ड बैंक के नए प्रेसिडेंट, ठीक है, अजय, अजय क्या नाम है उनका, अजय बंगा, ओके, तो ये नेक्स्ट जो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट होंगे, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चलते हैं, which dam is build on Betwa river, ठीक है, बेतवा रिवर, सबसे पहले मुझे ये बताओ कि बेतवा रिवर ट्रिब्यूटरी किसकी है, शाबाश बताइए फटाफट से बताइए बेतवा रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है, क्या ये यमुना की ट्रिब्यूटरी है, ये मुझे नहीं पता, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, ठीक है। सो बेतवा रिवर पे कौन सा डैम बिल्ड है, ये अभी आपके इलेक्शन असिस्टेंट का जो पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। सो वो डैम है वो राजगढ़ डैम, ठीक है, Rajgarh dam is built on the Betwa river. So Rajgarh dam जो है वो इंटर स्टेट डैम है between the Madhya Pradesh and UP, ठीक है, तो ये कौन कौन सी स्टेट के बीच में है, मध्य प्रदेश और यूपी के बीच में है, ठीक है। So which is the largest oxbow lake of India, ठीक है, largest oxbow lake of India कौन सी है, ठीक है, इन तीन में से ही आंसर है, कोई बताइए जरा कौन सी है, ठीक है। लोकतक लेक, वुल्लर लेक, जिनको भी पता है वो कमेंट सेक्शन में लिखते जाएंगे, ठीक है। वुल्लर लेक तो सभी को पता ही है, हमारे जम्मू कश्मीर की है, ठीक है। लोकतक लेक कहाँ पे है, मणिपुर में है, ठीक है। और कन्वर लेक जो है वो लार्जेस्ट ऑक्सबो लेक है और ये कहाँ पे है? बिहार में है, ठीक है, it's, it is in Bihar. चलिए, डल लेक तो पता ही है सबको, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सभी आपके एग्जाम के क्वेश्चन हैं, बताइए जरा highest number of Ramsar site in which state, ठीक है, सबसे ज़्यादा रामसर साइट कौन सी स्टेट में है? मैंने IG COMMERCE CLASSES पे ही रामसर साइट का वीडियो बनाया था, अम, प्रोवाइड किया हुआ है, जहाँ पे रिसेंट जितने भी रामसर साइट है, जम्मू कश्मीर में कितनी हैं, कौन सी, अ, स्टेट में सबसे ज़्यादा हैं, कौन सी मतलब वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा कहाँ पे हैं, तो ये सब मैंने आपको प्रोवाइड किया हुआ है, आपको मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। सो चलिए, इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा, क्या रहेगा? तमिलनाडु, ठीक है। तमिलनाडु में 14 है I think, ठीक है। और दूसरे नंबर जो, उम, पे जो है स्टेट जहाँ पे सबसे ज़्यादा रामसर साइट है वो है यूपी, ओके। चलिए, ठीक है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, सो don't worry, PDF आपको ज़रूर मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए, चलिए, which among the following is the bordering country of Ukraine, ठीक है, ये भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बना था कि यूक्रेन की बाउंड्रिंग कंट्री कौन सी है, ठीक है। अ, क्या यूके है, जर्मनी है, पोलैंड है, इटली है? सो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? देखो अभी कौन आया है हमारे देश में, ठीक है, ये इसका करेक्ट ऑप्शन नहीं है, इटली की प्राइम मिनिस्टर आई है, उनका नाम क्या है जो अभी इंडिया में विजिट है हो रहा है उनका, उनका नाम बताइएगा ज़रा मुझे, ठीक है, फीमेल है वो, ठीक है, इतना बता देती हूँ, उनका नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। सो, इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा शाबाश वो रहेगा पोलैंड, ठीक है। इनमें से जो, अ, यूक्रेन की बाउंड्रिंग, बॉर्डरिंग कंट्री है, ये I think सही है स्पेलिंग, ठीक है। तो चलिए पढ़ लेते हैं एक बारी। देखो यूक्रेन में कितने लेटर हैं, ठीक है, यूक्रेन में 1 2 3 4 5, ठीक है, I think 7 he letter हैं। देखो U K R A I N E, ठीक है, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है, 7 लेटर्स है और साथ ही इसकी बाउंड्रिंग कंट्रीज हैं, ठीक है। तो कौन सी है? पोलैंड है, स्लोवाकिया है, हंगरी है, रोमानिया है, मोल्डोवा है, रशिया है, बेलारूस है। देखो रशिया को तो लर्न करने की जरूरत ही नहीं है, पोलैंड अभी हो गया, स्लोवेकिया है, हंगरी है, रोमानिया है, मोल्डोवा है, बेलारूस है। कौन कौन सी है? पोलैंड है, स्लोवेकिया है, हंगरी है, रोमानिया है, मोल्डोवा है और बेलारूस है, ठीक है। पीडीएफ में एक दो बारी रिवाइज कर लीजिएगा, खुद ब खुद आपको याद आ जाएंगे, ठीक है। तो मैंने सातों के सातों लिख दिए, अगर इनमें से क्वेश्चन बनेगा तो आपका छूटेगा नहीं। Swaraj is my birth right, ये किसने कहा था? ये आपका हिस्ट्री में से क्वेश्चन आ जाता है, किसने कहा था Swaraj is my birth right? Bal Gangadhar Tilak ने। चलिए ठीक है, तो इनको फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट भी कहा जाता है, लोकमान्य तिलक भी कहा जाता है, okay. So least producing crop of Kashmir, ठीक है, सबसे कम जो क्रॉप कश्मीर में प्रोड्यूस होती है वो कौन सी है? सो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है वीट, ठीक है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे जो हमारे कश्मीर के फ्रेंड हैं कि सबसे ज़्यादा क्रॉप कौन सी होती है कश्मीर में, ठीक है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं पढ़ूंगी सारे कमेंट्स। चलिए question number 70, Lidder river originate from which glacier? Lidder river कौन से ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है, ठीक है। सो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा? शाबाश, Kolahoi glacier is the correct option, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 18 आपके स्क्रीन पे है, Akhnoor fort built by which ruler, ठीक है, अखनूर फोर्ट किसने, अ, कौन से रूलर ने बनाया था, बताइए ज़रा मुझे, ठीक है, और कब बनाया गया था ये, ठीक है। तो बेसिकली राजा आलम सिंह ने इसको कंप्लीट किया था, मगर इसकी कंस्ट्रक्शन राजा तेग सिंह ने, जो इनके फादर थे, उन्होंने इसको स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपके लिए एक्सप्लेनेशन भी लिख दी है क्विक रिवीजन के लिए कि राजा तेग सिंह ने इसको स्टार्ट किया था कंस्ट्रक्शन इसकी अखनूर फोर्ट की 1762 में, और इसको कंप्लीट किया था राजा आलम सिंह ने 1802 में, ठीक है, 1762 में, 1802 में। देखो दोनों के एंड में 2 2 है, थोड़ी ट्रिक तो बन जाएगी, ठीक है। चलिए, और ये फोर्ट कौन सी रिवर पे है? चेनाब रिवर पे है, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 आपकी स्क्रीन पे है, great basin desert in which country, ठीक है, ग्रेट बेसिन डेजर्ट कौन सी कंट्री में है? सो इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा, शाबाश, ग्रेट बेसिन डेजर्ट कहाँ पे है? सो इसका करेक्ट ऑप्शन शाबाश यूएसए, ओके, इसका करेक्ट ऑप्शन है यूएसए में, ये यूएसए का लार्जेस्ट डेजर्ट है, ओके। क्वेश्चन नंबर 20 आपकी स्क्रीन पे है, if water is at higher elevation in a tank the energy in it is called, ठीक है, एनर्जी देखो अगर पानी हायर एलिवेशन पे है तो उसमें जो एनर्जी होगी उसको क्या कहा जाएगा, ठीक है, कि काइनेटिक एनर्जी होगी, पोटेंशियल होगी, थर्मल होगी या जियोथर्मल होगी। इसका करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा? I think ये बहुत ईजी है, potential energy, okay. Question number 21 आपकी स्क्रीन पे है, with which among the following state was the Mappila rebellion associated, ठीक है, तो अभी हमने दो रेबेलियन के बारे में पढ़ दिया है, ठीक है, तो मैपिला रेबेलियन कौन सी स्टेट के साथ एसोसिएटेड है? So none other than Kerala, ठीक है, केरला। चलो, which among the following is the international shooting sports governing body in Olympics, ठीक है, तो जो शूटिंग की, अ, स्पोर्ट्स गवर्निंग बॉडी है इनमें से कौन सी है, ठीक है, तो आपको बताना है इसमें से, तो आंसर ही आपको दिख गया है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट रहेगा, that is I S S F. और इसकी फुल फॉर्म क्या है? International shooting sports federation, international shooting sports federation, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर भी पूछा जा सकता है, मुनिच जर्मनी में। कहाँ पे है? मुनिच जर्मनी में। कहाँ पे है? मुनिच जर्मनी में। शाबाश। चलो आगे, क्वेश्चन नंबर 23 आपकी स्क्रीन पे है, who among the following was the first to conceive the idea of Pakistan, और I think this is the easy one, और ये है मोहम्मद इकबाल। ओके, चलिए, where is the SAARC permanent secretariat located, ठीक है, तो प्रोनाउंसिएशन देख लीजिएगा, ठीक है, सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पे है बेसिकली, ठीक है, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ रहेगा? ऑप्शन सी काठमांडू नेपाल, ठीक है।
I.G. CLASSES पे मैंने ये सार्क वगैरह ये सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को भी पढ़ाया हुआ है, वहाँ पे ट्रिक से मैंने आपको ये सब याद कराया था, मगर फाइनेंस अकाउंटिंग सिस्टम में ये नहीं है। चलिए आप इग्नोर भी कर सकते हो इस क्वेश्चन को। चलो, during which among the following event was the Swadeshi movement started in India, ठीक है, तो कौन से इवेंट के दौरान जो स्वदेशी मूवमेंट है वो इंडिया में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। सो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या रहेगा? शाबाश, ऑप्शन सी इसका करेक्ट रहेगा, एंटी बंगाल पार्टीशन एजिटेशन, ठीक है। अब मुझे बताओ कि बंगाल का जो विभाजन है, पार्टीशन ऑफ बंगाल कब हुआ था, ठीक है, 1905 में हुआ था, ठीक है। ये भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। और कौन से गवर्नर जनरल थे उस समय, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। क्या वो लॉर्ड कर्जन थे, ये आपने मुझे बताना है, ये सही है या गलत है, ठीक है, मुझे नहीं पता, ये आप बताओगे मुझे। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 और आज का लास्ट क्वेश्चन है, in which part of the Indian territory is the Dogri language widely spoken by the people, ठीक है। तो ये तो हम सभी को पता है, ये है हमारा जम्मू कश्मीर, हम डोगरे हैं और कश्मीरी भी हैं कुछ, ठीक है, सब मिलजुल के यहाँ पे रहते हैं। चलिए ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और thank you so much for watching the video, bye bye, take care, God bless you.